नमस्कार दोस्तों मैं हूँ प्रगती और आप सभी लोगों का प्रगती क्लासेस में स्वागत है तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंट्रेस्टिंग और अमेजिंग होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो गंगा नदी है वो कहां से निकलती है कई स्टूडेंट्स के दिमाग में ये डाउट होता है कि गंगा नदी गंगोत्रे से निकलती है या फिर गोमुक से लेकिन यदि हमारे अनुसार बात करें तो गंगा नदी ना ही गंगोत्रे से निकलती है और ना ही गोमुक से और सा उनों की जो कटेग्री है वो अलग-अलग है तो अगर आपको किसी भी एक्जाम्स में इससे रिलेटेड प्रेस्चन आता है तो आपको उस बांध की कटेग्री जानने होगी तभी आप उसका आमसर सही से दे पाएंगे तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं और जानते हैं क सन दो हजार इस्वे में उत्तर प्रदिश से टूटकर अलग हो गया था और उत्तरा खंड को दो भागों में बाटा जा सकता है कि इसका जो पूर्वी भाग है इसे कुमायू कहा जाता है और जो इधर वाला भाग है इसको कहा जाता है गड़वाल गड़वाल वाले भाग में बहुत उचे उचे पहाड़ियां पाए जाती है और जिसे हिमानी कहा जाता है और हिमानी का मतलब तो आप लोग समझ ही गया होंगे हिमानी का मतलब होता है Glacier यानि कि पहाडों पर बर्फ के बड़े बड़े परत पाय जाते है अब सवाल ये उठता है कि इन पहाडों पर का जो बर्फ होता है Glacier होता है वो कहां जाता है तो जैसे जैसे उचाई बढ़ती जाती है प्रतेक 165 मीटर उंचा जाने पर टेमप्रेचर में एक डिग्री सेल्सियस की कमी आने लगती है ये कमी क्यों आती है ये एक अलग टॉपिक है जिसका हम लोग दूसरी वीडियो में डिसकेशन करेंगे और अब हम लोग जानते हैं जो गंगा नदी है वो कैसे उसका निर्मार होता है कहां से वो निकलती है तो जब हम धर्ती पर होते हैं तो हमें उस्मा विभिन प्रकार से मिलती है यानि कि हमें सुरी से भी उसमा प्राप्त होती है और हमारी आसपास की जो दिवारें होती हैं उससे भी हमें उसमा प्राप्त होती है और साथी साथ धर्ती से भी हमें उसमा प्राप्त होती है लेकिन जब हम उचाई की ओर जाते हैं तो हमें सिर्फ एक ही प्रकार से उसमा प् गर्मियों के दिनों में तो हमें नमी नहीं दिखाई देती है लेकिन जब ठंडी का दिन होता है तो हमारे मूझ से और सास्थी साथ जो भाफ निकलती है उसे नमी का जाता है यह जो नमी होती है यह बर्फ की ग्लेसियर से जब टकराती है तो बर्फ का स्रोत बनाती है और इस तोपत हिमानी है जहां से दो नदिये निकलती है पहला नदी है विश्णु गंगा और दूसरी नदी है धौली गंगा जब दो नदियों की गहराई समान हो तो जो उनके संगम से जो नदी बनती है उसका नाम जो होता है वो बदल जाता है तो इन दोनों नदियों की गहराई जो कि समान है इसलिए यहां पर जो नदी बनी है उसे कहते हैं अलक नंदा तो यहां से अलक नंदा नदी शुरू हो जाती है और फिर यहां से आती है नंदा किनी नदी और नंदा किनी नदी की जो गहराई है वो अलक नंदा नदी के गहराई से कम है इसलिए जब यहां पर य मंदानननदय की गहराई की जो हैं गहराई और साती चैνο capable मंदाकनी नदी मंदाकनी की मिलतजा कराया अधा के Mode की यहां यहां पर व। जाती है और फिर जो अलगनन्दा नदी होती है वह आगे कैल बढ़ती जाती है और फिर जू है उत्तर काशी के पास एक जिला जिसका गंगोतरी कहा जाता है जिसका accurate place है गोमुक यहां से एक नदी निकलती है जिसका नाम है भागी रथी और भागी रथी जब अलगनंदा से मिलती है तो इसकी जो गहराई है वो भी अलगनंदा से कम है तो फिर यह नदी आगे क्यों बढ़ती है और यहां पर एक नदी आके भागी रथी नदी से मिलती है जिसका नाम है भीलांगना नदी जब भीलांगना नदी भागी रथी से मिलती है तो फिर ये आगे की और बढ़ जाती है क्योंकि भीलांगना नदी की जो गहराई है वो भागी रथी नदी से कम है इसलिए जो भागी रथी नदी होती है व विश्टू गंगा का संघम होता है जब घूंग ओली गंगा डूनु आपस में मिलती हैं उसे प्रयाग कह Tuja Bisnu गंगा और धाली गंगा-ग्दWalter हांवेल अलगनंदा में लिकांड करण संघружक्तर जोई उसे कहते हैं नंद प्रयाग फिर जब पिंडार नदी अलगनंदा नदी से मिलती है तो इन दोनों के संगमस्थल का नाम होता है कार्ण प्रयाग और फिर यहां पर बनता है रुद्र प्रयाग और यहां पर जब भागी रथी नदी अलगनंदा नदी से आ करके मिलती है तो य जाद रखने का एक सौर्ट ट्रिक है सबसे पहले विश्णु जी अवतार लिये थे और उसके बाद से उनका जो दूसरा रूप था जिस दूसरे रूप में उन्हें अवतार लिया वो थे कृष्ण भगवान तो जब विश्णु से विश्णु प्रयाग बन गया फिर जब प और फिर उसके बाद से जब कृष्ण भगवान थोड़े से बड़े हुए तो अपने कानों में वो कुंडल पहनने लगे जिससे कहा जाता है करड़ प्रयाग कानों में कुंडल पहनने लगे जिसे कहा जाता है करड़ प्रयाग और फिर जब वो थोड़े और बड़े हुए तो वो अपने गले में रूद्राक्ष के माला पहनने लगे थे जिसे कहा जाता है रूद्र प्रयाग और फिर ये सब चीजे पहन के वो एक देव की भाति दिखाए देने लगे थे देवता की भाति तो इसलिए उन्हीं कहा जाता है देव प्रयाग देवता की भाति दिखाए देने लगे थे इसलिए इस प्रयाग का नाम हो गया देव प्रयाग तो जो विष्णु जी थे पहले अवतार में, तो वहाँ पे बना विष्णु प्रयाग, फिर जब वो प्रिश्णु जी का अवतार लिए बच्पन में नंद के लाला कहा जाता था तो इस प्रकार से बना नंद प्रयाग और फिर जब वो थोड़े से और बढ़े हुए तो अपने कानों में कुंडल पहनने लगे थे जिसे कहा जाता है करण प्रयाग फिर जब वो थोड़े और बढ़े हुए तो अपने गले में रुद्राक्ष किमाला पहनने लगे जिसे कहा जाता है रुद्र प्रयाग और फिर जब वो ये सब चीजें धारर कर लिए तो वो एक देवता की समान दिखाए देने लगे तो हम लोग क्या सकते हैं कि वो देव प्रयाग हो गया तो इस प्रकार से ये एक सौट रिथा जिससे आप लोग इन सारे प्रयागों का नाम अच्छ से आप कर सकते हैं तो इस प्रकार से ये जब प्रियाग होते हैं इन्हें पंच्छप्रियाग का राता है और हिंदु धर्म में इन प curtain की बहुर ज्यादा मानिता भी औती यह जैसे ही भागिरति नदी से मिलती तो उसके संगम की शमीब ऑक बनाया मख़ा है जिसे टी बांध कर आजाता है और किरी बांध कि सपोर्ट के नाग recipes मख़ा नांगल बांध होता है तो जो तीहरी बांध होता है यह 260 मेटर उचा है और जो भाख़ा नांगर बांध है यह 225 मेटर उचा है लेकिन अगर आपसे किसे भी कॉम्पिटिशन का एक्जाम हुआ तो अगर आपको पूछेगा कि सबसे उचाय बांध कौन सा है तो आप तो यही लिखेंगे टीहरी बांध क्यों कि इसकी जो उचाय हो 260 मेटर है और भाख़ा बांध की जो उचाय हो 220 मेटर है यहाँ पर तो सा जादा प्रशिद्ध है और जो तीहरी बांध है यह अर्थ फिलर के लिए जादा फेमस है तो अगर किसी भी एक्जाम में पूछा राता है कि सबसे उचा गुरुत्वी बांध कौन सा है तब तो आप भाख़ा बांध का इनाम लिखोगे क्योंकि वहां पर आपको तीहरी बांध का नाम लिखोगे तो इस प्रकार से आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको यह चोटी से जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ने भूलिएगा मिलते हैं नेक्स्ट व बंदे मात्राइब